साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल एसटीसी क्लासेस में। कल जो कैबिनेट की बैठक हुई उसके बाद आज पेपर में क्या कुछ निकला है इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि देखिए वेतन में अंतर करके दिखाया गया है। ये जो है हिंदुस्तान पेपर की कटिंग है, इसमें क्या कुछ दिया गया है, कब विज्ञापन आने वाली है, ये भी इसमें जो है बताया गया है। वीडियो छोटा है, मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। तो सबसे पहली बात कि नोटिफिकेशन अब बहुत जल्द आने वाली है, इसीलिए आप लोग तैयारी में लग जाइएगा। देखिए पहले लिखा हुआ है यहाँ पर कि शिक्षकों के जो पद हैं एक लाख अठहत्तर हज़ार छब्बीस पद, जो पहले से कहा जा रहा था, जो भी न्यूज़ था पहले से कि एक लाख अठहत्तर हज़ार छब्बीस पद जो हैं उसी को यहाँ पे सृजित किया गया, उसी पर मोहर लगाया गया। कोई भी पदों में बढ़ोतरी या घटोतरी अब नहीं हुआ है। जो भी न्यूज़ आया था कि इतना इतना पदवर्ग समिति से जो फाइनल डिसीजन आया था एक लाख अठहत्तर हज़ार छब्बीस पद वही है। वेतन का यहाँ पे कहा जा रहा है कि 40 से इक्यावन हज़ार तक वेतन जो है मिलने वाला है, 40 से इक्यावन हज़ार। अब किन्हें चालीस हज़ार मिलेगा, किन्हें इक्यावन हज़ार, ये देखना है। BPSC से शिक्षकों की भर्ती को पद वेतनमान मंजूर हो गया, ठीक, ये मेन हेडिंग है। आगे चलते हैं, जो मेन मेन हेडिंग है वे पहले देख लेते हैं। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में फैसला। यहाँ पे ग्यारह हजार करोड़ खर्च होंगे राज्य सरकार के इस निर्णय से सालाना एक साल में ग्यारह हजार करोड़ खर्च होगा। देखिए वन टू फाइव के लिए पचासी हजार चार सौ सतहत्तर सीट, सिक्स टू एट के लिए सत्रह सौ पैंतालीस सीट, नाइन टू टेन के लिए तैंतीस हजार एक सौ छियासी पद, इलेवन ट्वेल्व के लिए संतावन हजार छः सौ अठारह पद यहाँ पे सृजित किया गया है। इसी माह प्रकाशित हो सकता है शिक्षकों की बहाली के लिए विज्ञापन। साफ साफ लिखा हुआ है कि इसी माह जो है प्रकाशित हो सकता है और ये होगा ही, क्योंकि इतना जल्दी जो सब कुछ हो रहा है तो इससे अनुमान यही लगाया जा रहा है कि मई माह में विज्ञापन निकलने की पूरे पूरे चांसेस है। अब जो है यहाँ पे देखते हैं दोस्तों कि नियोजित और नए वेतनमान जो है वे दोनों में अंतर क्या है। नियोजित है और नया वेतन है, ये दोनों में अंतर क्या है। तो देखिए प्राथमिक के लिए नियोजित को फुल एंड फाइनल यहाँ पे पैंतीस हज़ार चौंसठ रुपया मिलता है। कितना? पैंतीस हज़ार चौंसठ रुपया आप देख पा रहे होंगे। और अब जो नया वेतन हुआ है तो नए वेतन में चालीस हज़ार छः सौ तीस रुपया मिलेगा, चालीस हज़ार छः सौ तीस रुपया मिलेगा। मैंने जो वीडियो बनाया था कि कैसे क्या मिलेगा तो वहाँ पर एस टी ए नहीं बताए थे हम, तो एस टी ए यहाँ पर जो है दिया जा रहा है इक्कीस सौ तीस रुपया, जो हम पहले के वीडियो बताए, बनाए थे उसमें ये नहीं बताया गया था, लेकिन इसमें जोड़ करके कुल चालीस हज़ार छः सौ तीस रुपया बताया जा रहा है। अब मध्य विद्यालय के लिए जो नियोजित शिक्षक हैं उनके लिए वेतन कितना है अभी मिल रहा है तो छब्बीस छत्तीस हज़ार आठ सौ उनचास रुपया मिल रहा है। नया वेतनमान कितना हो जाएगा? पैंतालीस हज़ार एक सौ तीस रुपया। ये मध्य विद्यालय के लिए हो जाएगा। माध्यमिक के लिए यानी हाई स्कूल के लिए अभी कितना मिल रहा है? तो छत्तीस हज़ार आठ सौ उनचास रुपया। अब नया वेतन में कितना मिलेगा? तो उनचास हज़ार छः सौ तीस रुपया मिलेगा। इतना अंतर है दोस्तों, देखिए पहले के वेतन और अब के वेतन में। और उच्च माध्यमिक इसका मतलब है कि टेन प्लस टू में कितना मिल रहा है अब अभी अड़तीस हज़ार छः सौ पाँच रुपया। और जब नया वेतनमान होगा तो कितना मिलेगा? इक्यावन हज़ार एक सौ तीस रुपया। तो इतना इतना वेतन में अंतर है। अब दोस्तों इसी को यहाँ पे लिखा गया है कि भाई कितना कितना अलाउंस मिलने वाला है। देखिए थोड़ा सा इधर जो लिखा हुआ है उस पर भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि डीए जो है, डीए बयालीस परसेंट है, एचआरए आठ परसेंट यहाँ पे दिया गया है, और एसटीए जो है पैंता पंद्रह सौ से जो है पंद्रह सौ और एक हज़ार जो है मेडिकल प्रतिमाह। तो ये सब जो यही बात यहाँ पे लिखा गया है। तो कोई आवश्यकता और नहीं है वीडियो लंबा करने का, जो भी था मैंने बताया। तो आज के हिंदुस्तान पेपर में ये लिया गया कैबिनेट का फैसला है, कैबिनेट का फैसला ये जो है लिया गया है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के यही कह सकते हैं कि अब मई माह में जो है आपका विज्ञापन निकलने वाला है, इसीलिए अब तैयारी में लग जाइए। अब कोई भी इस बहाली में जो है कोई अड़चन अभी तक नहीं दिखाई दे रहा है और ये साफ सुथरा अब बहाली होने वाला है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।